एती उपस्तिता समस्त भाई भावनी मनकू मोरा नमस्कार जो कॉंग्रेस सरकार कोईले को लूट कर खा जाए वो गरीबों को मुप्त खाना खिलाने के बारे में कैसे सोच सकती है जै जगनात जै जगनात जै मा बिर्जा जै शियारां एती उपस्तिता समस्त भाई भावनी मनकू मोरा नमस्कार आज देश के लिए जीवन सबर्पित करने वाले विजनरी नेता बीजू पटना एक जी की जन्मजेंती है आज पुरा देश उन्हें आदर के साथ याद कर रहा है ये संयोग है कि आज मुझे उडिशा की धर्ती से ही उन्हें नमन करने का आउसर मिला है मैं बीजू पटना एक जी को आदर पुर्वक नमन करता हूँ साथियोग इतनी विकाल संख्या में जहां भी मेरी नजर जाती है उत्साव और उमंग से भरे मेरे भाई बहन दिखाई दे रहे है इतनी विशाल जंग्या आपका इहां आना ये पूरव का मूड दिखाता है उडिशा का संकल्प क्या है ये आज साब साब नजर आ रहा है और ये संकल्प है अपकी बार चार सो पार अपकी बार चार सो पार का संकल्प भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने वाला है चार सो पार का संकल्प देश में एक मजबूत और निरनायक फैसले लेने वाली सरकार फिर एक बार बनाने के लिए है चार सो पार का संकल्प किसान नवजवान नारी शक्ती और गरीबों का जीवन बदलने के लिए है इसमें पुर्वी भारत की उडिशा की बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है जरा स्पी जी के लोग ये दो बच्चे कुछ चित्रा लेकर के आए हैं अगर उनको इतराज नहों देना चाहते हैं तो स्पी जी के लोग जरा कलेक कर ले वरना ये ऐसे ही हाथ उनके हाथ को दर्द होता रहेगा आपके प्यार के लिए आपके सुबकामनाओं के लिए पीछे अपना एड्रेस लिख दीजिए मैं चिट्टी लिखूंगा आप पीछे अपना एड्रेस लिख दीजिए जरा स्पीजी की लोग कलेक कर लीजिए उनसे अपना अता पता लिख दीजिए भईया लिख दिया है तो लिख दीजिए मैं जुरूर आपको चिठी लिखूंगा अब हाथ दीचे करिए हाँ दर्द हो जाएगा उरिशा की धर्ती में तो रग रग में कला भरी पड़ी है जी साथ्योग बीते दस वर्सों से भाजबा सरकार यहाँ उरिशा में अभूत पुर्वन निवेश कर रही है साथ्योग हमारा प्रयास है कि उरिशा बिच्सीत भारत का भी गेटवे बने एक प्रकार से उरिशा बिच्सीत भारत आत्म निर्बर भारत को उर्जा दे रहा है पाइप से घरों में सस्ती गैस देना हो सी एंजी आधारित याता यात हो गैस आधारित इंडरस्ट्री हो इसके बड़े उद्योग ओडिशा में लग रहे हैं यहां से गैस पाइप्लाइन पूर्वी भारत के अनेक राज्यों तक पहुंत रही है ओडिशा पूलिश्टर का भी एक बड़ा केंद्र बन रहा है टेक्स्टाइल पार्स के लिए रो मट्रियल भी यहीं बन रहा है दस वर्सों में सिरफ पैट्रो केमिकल सेक्टर में ही ओडिशा में दो लाग करोड रुप्य से ज़ादा का निवेश हुआ है ज़ादा निवेश मतलब नोकरी के ज़ादा मौके नोकरी के ज़ादा आउसर यानि इविकास कारिया ओडिशा के नवजवानों का भाग्य बदलने वाला है साथियों आज ज़े विकास के बड़े बड़े काम हो रहे है ये पहले भी हो सकते थे लेकिन 2014 से पहले के वर्षों में कॉंग्रेस और उसके साथियों का पूरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी तिजोरी में नोट भरने में लगा रहा जो कॉंग्रेस सरकार कॉयले को लूट कर खा जाए वो गरीबों को मुप्त खाना खिलाने के बारे में कैसे सोच सकती है जो कॉंग्रेस कॉंग्रेस सरकार यूरिया में गोटा ला कर दे वो किसानों को सस्ती दर पर यूरिया कैसे उपलब्द कराती ये कॉंग्रेस सरकार भरतियों में भी गोटाला कर दे वो देश के नवजवानों को कैसे नोकरी देटी साथियों आजादी के बाद से ही कॉंग्रेस ने देश में ऐसी व्यवस्ताओं का निर्मान किया जिसमें गरीब पर नवजवान पर आदी वासियों पर अविश्वास पैदा हो गरीब कॉंग्रेस सरकार से कुछ भी मदद मांगने जाता था तो कॉंग्रेस सरकार कहती थी कुछ गारंटी लेकर आओ उस सरक में रिवात्ता हर किसी से गारंटी मागी जाती थी बैंक में खाता खोलना है कॉंग्रेस कहती थी गारंटी लाओ बैंक से रोजगार के लिए कर्ज चाहिए कॉंग्रेस कहती थी गारंटी लाओ नोकरी के लिए अपलाई करना हो कॉंग्रेस कहती थी किसी अपसर की गारंटी लाओ अब सहियोग देखिए कि 2014 के बाद एक गरीब का बेटा केंदर सरकार में आ गया और जब एक गरीब का बेटा प्रदान मंत्री बना तो उस ने कहा गरीब की सबसे बड़ी गारंटी मोदी बनेगा जिस गरीब के पास गारंटी देने के लिए कुछ नहीं था उसकी गारंटी मोदी ने लेली हमने जन जन खाते खोले मोदी सबकी गारंटी बना पहलों के नाम पर कोई प्रापर्टी नहीं होती थी गरीब दलीत ओबीसी आदिवासे के पास बैंक को देने के लिए क्या था हमने बीना गरंटी लोन देने वाली मुद्रा योजना शुरू की पहले हमारे विश्वकर्मा साथ्यों की गारंटी लिने वाला भी कोई नहीं था हमने पी-एम विश्वकर्मा योजना के तहत उनकी गारंटी ली उन्हें बैंक से मदद दिलाई ऐसी योजनाओं की वज़व से ही आज गरीब का आत्म विश्वास बढ़ा है उसे एहसास हुआ है कि सरकार उसके साथ है मोदी गरीब के साथ है साथियों जिने कभी किसी ने नहीं पूछा उन्हें मोदी ने पूछा ओडिसा में अनेक ऐसी जनजातिया है जो सबसे पिछडी हुई है इन जनजातियों की सूथ किसी ने नहीं ली मोदी ने पहली बार इन आदिवासी बहन भाईयों के लिए भी चोबीस हजार करोड रुपिये की पी-एम जन्मन योजनाश चुडू की रेडी भुटपात थेले यहाँ पर जो लोग काम करते हैं इम काम करने वालों की परिशान उनके ऐसे हाल थे कोई उनको पुछरे वाला नहीं था आज उन्हें भी पी-एम स्वनिती योजनाश से बैंक से सीधा लाब मिल रहा है हमारे छोटे किसानों तक सरकारी योजना का लाब पहले कभी पहुँचता ही नहीं था आज पी-एम स्वनिती योजनाश के तक उन्हें भी पैसा मिल रहा है हमारे मचवारे साथ्यों के हिस्से में तो कुछ भी नहीं आता था पहली बार उनके लिए अलग मंत्रा लैक उनके लिए अलग बज़ेट हमने बनाया पहले बार उनके लिए पी-एम मत्स संपदा योजना बनाई पक्का घर गर पर नदल से जल गैस कनेक्शन ये कभी गरीब के लिए तो सपना होता था आज वो हकीकत बन रहा है जब ऐसे काम होते हैं तभी लोग कहते हैं जब ऐसे काम होते हैं तभी लोग कहते हैं कि जहां दूसरों से उमिद खत्ब हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है मेरे लोजवान साथियो आपका ये उच्छा, आपका उवंग, आपका ये प्यार मेरे सर आखो पर मैं आपका ये प्यार कभी भूल नहीं सकता हूँ आपका ये जोश मुझे भी काम करने की प्रेणा देता है साथियों में आपका जितना धन्यवाद करूतना कम है मेरे साथ बोलिये भारत माता की तोनों हाथ उपर करके मुट्टी बन करे बोलिये भारत माता की भारत माता की अब मैं एक महत्वपुन बात आपको बताना चाहता हूँ बताओं याद रखोगे ये आपके फाइदे वाली है फाइदा उठाओगे देखिए उड़ी सा तो हमारा भगवान सूर्यदेव की भूमी है सूर्यदेव की प्रेणासी मोदी ने देश को एक और गारंटी दी है सुनिए ये आपके काम की बात लेके आया हूँ और मोदी की गारंटी है मुप्त बिजली देने की जीरो बिल और घर में मुप्त बिजली तो आएगी लेकिन जादा बिजली पैदा होने पर बेज करके कमाई भी होगी भाजपा सरकार ने पी एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना बनाई है घर की छट पर सोलर पैनल लगाकर तीन सो युनिट तक मुप्त बिजली मिलेगी हर परिवार अपनी जरुरत पुरी करके अतिरिक्त बिजली सरकार को बेच भी सकेगा यही नहीं हम किसानों को अन्न दाता को भी उर्जा दाता बना रहे है बेबी खेत की मेड पर या खाली जमीन पर सोलर पैना लगा सकते है साथियों मोदी भारत को विक्सित बनाने का संकल्प ले रहा है ताकि देश का हर परिवार हर नव जवान का भविश्य सम्रुद्ध हो साथियों आपका आपका जोस मुझे बंजूर है अब आप इससे आगे तो आ नहीं सकते हो आपका इतना उत्सा है इतना जोस है कि मिहां छोड़ो दिल्ली में कुछ लोगों की निंद खराब हो जाती है अब प्रूप इससे आपके प्यार का कोई जमाएं मेरे पास आपस के उत्साह के लिए धन्यवाद कहना के लिए शब्द भी छोटे पढ़ रहे हैं साथियों कि बगवान जगनात की कृपा के बिना इतना प्यार किसी इंसान को नहीं मिल सकता यह बगवान जगनात की कृपा है कि आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं साथियों हमने मुप्त राशन वाली योजना यहां जो मेरे गरीब परिवार के भाई बेहन है मोदी जो मुप्त राशन बेचता है वो मिलता है ना मुप्त राशन मिलता है ना समय पर मिलता है ना अच्छी क्वालिटी का मिलता है ना गरीब क्या पेट भरता है नहीं भरता है घरीब के घर का चुला जलता है नहीं जलता है और इसे लिए मोदी को आथिरवाद मिलता है और इसे लिए मोदी ने कहा है यह ये गरीब को राशन वाली योजना अगले पाँच साल के लिए आगे बढ़ा दी जाएगी साथियों हम हर घर तक नल से जल पहुँचाने के लिए भी तेजी से काम कर रहे हम गाओं गाओं में मयला स्वयम सहायता समूओं को मदद दे रहे हैं ताकि हमारी बेने लगपति दीदी बने मैं देज भर में तीन करोर लगपति दीदी बनाने के लिए काम कर रहा हूं गाओं गाओं लगपति दीदी बनेगी लेकिन साथियों इंडी गटबंदन के प्रस्टाचारियों को ये पसंद नहीं आ रहा इन लोगों के पास हमारे संकल्पों हमारी सिद्धियां हमारी नीती हमारी निष्टा के जवाब में कुछ नहीं है इसलिए इंडी गटबंदन के लोगों ने अब मोदी पर हमले और बढ़ा दिये ये कह रहे हैं कि मोदी का परिवार नहीं है और कह रहे हैं इसलिए मोदी को हटाना है इंडी गटबंदन के ये परिवार वाजी कहते हैं कि इनकी लड़ाई विचारदारा की लड़ाई है अगर ये वाग कही विचारदार की लड़ाई है तो इंडी गटबंदन वाले जरा कान खोल करके सुनलो पैर जमीन पर आ जाएंगे आपकी विचारदारा इंडी अलाइंस की विचारदारा फैमिली फस्त है परिवार प्रथम है मोदी की विचारदारा है नेशन फर राष्ट प्रसम ये लोग सिर्व अपने परिवार के लिए ही जीते हैं और मोदी भारत के हर परिवार के लिए खडता है खपता है ये परिवार पादी अपने बेटे बेटियों नाती पोतों बाई बतीजों उनके भविच्चे के लिए उनके फिचर की सोते हैं ये हिंडी गड़बंदन भी इसे लिए बनाया गया है लेकिन मोदी देश की एक करोड़ों बेटे बेटियों का बहतर भविच्च बनाने के लिए डटा हुआ है इसलिए इंडी गड़बंदन के परिवारवादी कहते हैं उनका लक्ष एकी है मोदी को हटाना है जबकि मोदी का लक्ष है बारत को तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बनाना है बारत को विख्षित बनाना है इन्होंने अपने बच्चों के लिए ही महल बनाये हैं जबकि मोदी ने अपने गरीब से गरीब परिवार के बच्चों के लिए पक्के घर बनाये हैं परिवार वादियों ने सत्ता में रहते हुए अपने परिवार की गरीबी हटाई हैं मोदी के सेवा काल में पच्चीश करोड परिवार जणों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला हैं इसलिए मैं कहता हूँ साथ्यों इसलिए मैं कहता हूँ मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा परिवार और यही बात इन परिवार बादियों को खटक रही है लेकिन मैं देख रहा हूँ कल से ही देश का हर गरीब हर किसान हर नवजवान हर बेहन बेटी कह रही है मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मैं हूँ आप मेरे साथ बोलिये मोदी परिवार मुझे विश्वास है कि भारत के हर परिवार को ससक्त करने के लिए आपका आशिर्वाद हमें लगातार मिलता रहेगा उडिसा में आप सभी जादा से जादा कमल खिलाएं आप यहां इतनी बड़ी संख्यावें आए इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार सब अपना हमारे उडिसा के उजवल भविश्च के लिए अपने मोबाइल फोन को निकालिए मोबाइल फोन की फ्लेस लाइट चालू कीजिए यहां पर भी बैटे हुए लगए अपने मोबाइल फोन की फ्लेस लाइट चालू करे यह रोसनी उडिसा के उजवल भविश्च के लिए है यह चमत्ते तारे बारत का भाग्य बदलने के लिए है यह हर नव जवान की उर्जा देश को नई उर्जा देने वाली है पूरी ताकत से मेरे साथ बोलिए जय जगनाद भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद